नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूँ के फसल में दूसरे पानी के बाद में आपको कौन से खाद का प्रयोग करना है। यूरिया खाद का प्रयोग अगर आप कर चुके होंगे दूसरे पानी के दौरान किसान भाइयों, उसके बाद में आपको स्प्रे वाली खादों का प्रयोग करना है। कौन कौन से खादों का प्रयोग करना है, आज हम इस विषय में चर्चा करेंगे। तो किसान साथियों, किसान भाइयों, आपने अभी तक Agri K.N चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबाना ना भूले। ऐसी ही खेती की संपूर्ण जानकारी के लिए हमारा वीडियो देखते रहा करें किसान साथियों। किसान भाइयों, आपने अगर गेहूँ के फसल में दूसरे यूरिया प्रयोग कर चुका है, दूसरा यूरिया अगर आपने डाल दिया है तो उसके बाद भी आपके पौधे में ग्रोथ अच्छे से नहीं दिख रही होगी, तो आपको ग्रोथ प्रमोटर का स्प्रे करना पड़ेगा किसान साथियों। तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से ग्रोथ प्रमोटर का स्प्रे करना होगा आपके अपने गेहूं के फसल में। इससे पहले हम थोड़ा सा बात कर ले, अगर आपके गेहूं के फसल का ग्रोथ सही नहीं होता है तो किसान भाइयों उत्पादन घट जाता है। उत्पादन घटने के कारण किसान साथी किसानों को भारी नुकसान होता है। इस कारण आप प्रयोग कर सकते हैं जल्दी से जल्दी बढ़वार के लिए किसान भाइयों। अगर ग्रोथ सही होती है तो उत्पादन भी सही होता है। तो किसान साथियों, उत्पादन भरपूर लेने के लिए आपको क्या-क्या करना है, कौन-कौन सी विधि अपनाना है और किस स्थिति में अपनाना है, ये सब चीज़ें जानकारी हमारे द्वारा देते रहे करेंगे। चलिए किसान भाइयों, हम बा-, इस बारे में बताते हैं आपको कि कौन से खाद का प्रयोग करना है। पहले तो किसान भाइयों को ह्यूमिक एसिड का प्रयोग करना है और फॉलिक एसिड का प्रयोग करना है और बोरान का प्रयोग करना है। किसान भाइयों, हम इसके परसेंटेज के बारे में बात कर ले तो 98% वाला ह्यूमिक एसिड का प्रयोग करें आप, आपको अगर इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए तो किसान भाइयों। और इसके बाद में आप प्रयोग कर सकते हैं एनपीके उन्नीस उन्नीस का प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ ही किसान भाइयों, इसके साथ में 100 ग्राम प्रति टंकी यूरिया का प्रयोग करना है आपको। और किसान भाइयों, आप फे-, फेरा सल्फेट का प्रयोग कर सकते हैं प्रति एकड़ हिसाब करना है। और किसान भाइयों, आपको चिलेटेड जिंक का प्रयोग करना है। प्रति टंकी कितना प्रयोग करना है, हम इस सभी जानकारी देंगे आपको आगे में। किसान भाइयों, आपको और एक ग्रोथ प्रमोटर ले लेना है जो कि नाम है बायोबीटा एक्स, जो कि लिक्विड फॉर्म में हो। ये भी किसान भाइयों शानदार रिजल्ट देता है और इसके मात्रा के बारे में हम आगे में बात करेंगे। चलिए किसान भाइयों, ज़्यादा समय ना लेते हुए हम इसके मात्राओं के बारे में हम बारे बात कर ले। चलिए किसान भाइयों, हम ह्यूमिक एसिड के बारे में बात करें तो ह्यूमिक एसिड प्रति टंकी के दर से 100 ग्राम लेना है। और किसान भाइयों, एनपीके उन्नीस उन्नीस की मात्रा 100 ग्राम प्रति टंकी के हिसाब से लेना है। किसान भाइयों, चिलेटेड जिंक भी 100 ग्राम प्रति टंकी के हिसाब से लेना है। किसान भाइयों, चिलेटेड जिंक और एनपीके का ज़्यादा समय तक घोल बना के ना रखें, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी स्प्रे कर दें। उसके साथ में हमने जो बायोबीटा एक्स बताया होगा लिक्विड फॉर्म में, उसे लेना है 25 एम एल प्रति टंकी के हिसाब से। यह चारों चीज़ों को आप अगर स्प्रे कर देते हैं, और हमने बताया 100 ग्राम प्रति टंकी यूरिया का प्रयोग करना है। अगर आप यह चारों पांचों चीज़ों का स्प्रे कर देते हैं तो उसके 3 से 4 या 5 दिनों के बाद में आपको शानदार रिजल्ट देखने को मिलने लगेगा।
आपके पौधे गेहूँ के फ़सल हरे भरे दिखने लगेंगे और शानदार दिखने लगेंगे किसान भाइयों। लो का फुटाव भी बढ़ने लगेगा और जड़ भी मज़बूत हो जाएगी और तने भी अच्छे हो जाएँगे किसान साथियों। इसके बाद में आप किसान भाइयों, इसके बाद में आपका गेहूँ का फ़सल आपको अलग ही देखने को मिलने लगेगा। किसान भाइयों ने इन खादों का प्रयोग कर चुका है तो वह कमेंट करके बता सकते हैं और नहीं प्रयोग किए हैं तो ज़रूर इस बार प्रयोग करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ इसका रिज़ल्ट। हम आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों।